C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। बारहवां पाठ, कितना भारी, कितना हल्का। जैजू और मन्नू अपना मकान बदल रहे थे। उन्होंने घर का सारा सामान एक घोड़ा गाड़ी में लादा। उनके सामान में था एक पानी की टंकी, पाँच बोरी गेहूँ, तीन मेज, एक अलमारी, चार कुर्सियाँ, दो गद्दे, तीन बोरी चावल, एक बाँस की सीढ़ी और कुछ बर्तन। जब उन्होंने सारा सामान लाद लिया और चलने लगे तो घोड़े ने चलने से मना कर दिया। वो हैरान थे कि ऐसा क्यों हुआ। उनके पिताजी ने बताया कि घोड़े की तबीयत ठीक नहीं है और वो 700 किलोग्राम यानी केजी से Zyada वज़न नहीं ढो सकता। ओह, लेकिन लादा गया वज़न कितना है? उन्होंने पूछा। यहाँ पर एक घोड़ा गाड़ी का चित्र है और उसमें कुछ व्यक्तियों को सामान लादते हुए दिखाया गया है। पृष्ठ 134। उनके पिताजी ने उन्हें चीज़ों के वज़न के बारे में जानकारी दी। यहाँ पर एक तालिका दी गई है। इसके दो खाने हैं। पहले खाने में लिखा है, लादा गया सामान, और दूसरे में लिखा है वज़न। आइए अब हम इस तालिका को पढ़ें। गेहूँ की एक बोरी 100 किलोग्राम, एक चावल की बोरी 35 किलोग्राम, पानी की टंकी 50 किलोग्राम, अलमारी 70 किलोग्राम, एक मेज 10 किलोग्राम, एक कुर्सी 5 किलोग्राम, एक गद्दा 20 ग्राम, बाँस की सीढ़ी 10 किलोग्राम और बर्तन भांडे 10 किलोग्राम। बच्चों ने घोड़ा गाड़ी पर कुल कितना वज़न लादा था? रिक्त स्थान। अब उन्होंने सोचा कि वो कुछ सामान नीचे उतारेंगे। कौन कौन सी चीज़ें गाड़ी में से उतारी जाएँ कि लादी गई कुल चीज़ों का वज़न 700 किलोग्राम से Zyada ना रहे। अब तुम स्वयं उन चीज़ों के नाम लिखो। घोड़ा गाड़ी में लादी गई चीज़ें आकार में बहुत बड़ी हैं और बहुत भारी भी। ऐसी बड़ी व भारी चीज़ों को तोलने के लिए हमें बड़ी Taraju की ज़रूरत होगी। यहाँ पर एक Taraju का चित्र है, जिस पर एक गद्दे को लादे हुए दिखाया गया है। अब जैजू और मन्नू अपनी खुद की Taraju बनाना चाहते हैं। इसके लिए उन्होंने कुछ चीज़ें इकट्ठी की, एक डंडा, दो ढक्कन और एक बड़ा धागा। ये उनकी Taraju का चित्र है। यहाँ पर एक Taraju का चित्र बना है। अब तुम भी अपनी एक Taraju बनाओ। ये भी लिखो कि तुमने उसे कैसे बनाया। नीचे दिए गए बॉक्स में अपनी Taraju का चित्र बनाओ। यहाँ पर एक खाली स्थान है।
पृष्ठ 135 करके देखो। मन्नू और जैजू Taraju के दो अलग-अलग पलड़ों में पेंसिल और ज्यामिति बॉक्स रख देते हैं। कौन सा पलड़ा नीचे झुकेगा? क्यों? क्या तुम इसका चित्र बना सकते हो? यहाँ पर मन्नू और जैजू के चित्र बने हैं। यहाँ पर एक ज्यामिति बॉक्स और एक पेंसिल का चित्र है। कौन सा भारी है? अलग-अलग चीजों के जोड़े बनाओ और तोल कर देखो कि कौन सा भारी है। पहले सोचो कि किस चीज को पलड़े में डालने पर वो नीचे झुकेगा और फिर अपने अंदाजे की जांच करो। सबसे भारी कौन? तीन तीन चीजों के समूह बनाओ, जैसे रबर, गेंद और कागज। Taraju का प्रयोग करते हुए चीजों को उनके वजन के क्रम में लगाओ। पहले सबसे हल्की, फिर बीच वाली और आखिर में सबसे भारी चीज। कम से कम ऐसे पांच समूह बनाओ और तालिका पूरी करो। यहां पर एक तालिका दी गई है जिसके तीन भाग हैं। पहले में लिखा है सबसे Zyada हल्का, दूसरे में लिखा है ना Zyada हल्का ना Zyada भारी और तीसरे में लिखा है सबसे Zyada भारी। आइए अब इसे पढ़ते हैं। सबसे Zyada हल्का कागज, ना Zyada हल्का ना Zyada भारी रबर, सबसे Zyada भारी गेंद। अब तुम दिए गए खाली स्थानों में अपने मन से वस्तुओं के नाम लिखो। क्या तुम अपना भार इस Taraju पर तोल सकते हो? शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों द्वारा बनाई गई Taraju बिल्कुल सही तो नहीं होगी, पर ऐसे भारों की तुलना करने के लिए पर्याप्त होगी जो एक दूसरे से बहुत अलग हैं। पृष्ठ 136। बाट बनाना। इस गतिविधि को जोड़ों में करें। इसके लिए तुम्हें चाहिए Taraju, बट्टे, एक साबुन की टिक्की, प्लास्टिक की थैलियां, रेत और रबर बैंड। तुम किसी बड़े व्यक्ति की मदद भी ले सकते हो। साबुन की एक नई टिक्की लो। साबुन की टिक्की पर उसका वजन लिखा होता है। तुम इस साबुन का इस्तेमाल करते हुए अलग-अलग बाट बना सकते हो। साबुन का वजन रिक्त स्थान Gram है। प्लास्टिक का एक छोटा पैकेट लो। Taraju के एक पलड़े में उसे रखो। साबुन की टिक्की को दूसरे पलड़े में रखो। धीरे-धीरे रेत को प्लास्टिक की थैली में डालते जाओ जब तक पलड़े बराबर ना हो। पैकेट को रबड़ चढ़ाकर या धागे से बंद कर दो। इस पर कागज की एक पट्टी चिपकाओ और उस पर रिक्त स्थान Gram लिख दो।
अब साबुन की टिक्की और अपने बाट को एक ही पलड़े में रखो। दोनों का मिलकर कितना वज़न हुआ? रिक्त स्थान। इसी तरह 150 ग्राम, 200 ग्राम और 250 ग्राम के बाट बनाओ। इसके लिए तुम अलग-अलग वज़न के साबुन का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पर एक Taraju का चित्र बना है, जिसके एक पलड़े में साबुन रखा है और दूसरे में प्लास्टिक की थैली में रेत डाली जा रही है। दूसरे चित्र में यहाँ पर एक पैकेट है, जिस पर 50 ग्राम लिखा हुआ है और उसके पास एक रबर का चित्र है। कुछ बड़े बाट भी तैयार करो, 500 ग्राम, 1000 ग्राम, 750 ग्राम। यहाँ पर तीन थैलियाँ दिखाई गई हैं, जिन पर 150 ग्राम, 200 ग्राम और 500 ग्राम लिखा हुआ है। अपने बनाए हुए बाटों से अलग-अलग चीज़ें तोलो और अपनी कॉपी में उनके वज़न लिखो। पृष्ठ एक सौ सैंतीस। अभ्यास का समय। कौन सा पलड़ा नीचे झुकेगा? तीर के निशान से चित्र बनाकर दिखाओ। Taraju एक। इस Taraju के पहले पलड़े में 25 ग्राम और 40 ग्राम के बाट रखे हैं और दूसरे में 35 ग्राम और 40 ग्राम के बाट हैं। तो इनमें से 35 ग्राम और 40 ग्राम वाला पलड़ा नीचे झुकेगा। Taraju दो। पहले पलड़े में भार 75 ग्राम और 75 ग्राम, दूसरे में 35 ग्राम और 140 ग्राम। तीसरा Taraju, पहले पलड़े में भार 105 ग्राम और 200 ग्राम, दूसरे में भार 150 ग्राम और 250 ग्राम। चौथा Taraju, पहले पलड़े में भार 55 ग्राम, 245 ग्राम और 700 ग्राम, दूसरे पलड़े में भार दो सौ चौवन ग्राम और 600 ग्राम। पांचवा Taraju, पहले पलड़े में भार 20 ग्राम और एक सौ छियानवे ग्राम और दूसरे पलड़े में सिर्फ़ एक सौ सत्तावन ग्राम। पहले पलड़े में भार 36 ग्राम और 75 ग्राम और दूसरे में भार तिरसठ ग्राम और 100 ग्राम। क्या इनमें से किसी भी पलड़े का कुल वज़न एक Kilogram है? एक Kilogram में कितने ग्राम होते हैं? पृष्ठ 138। Gram और Kilogram. ऐसी पाँच चीज़ों के नाम लिखो जिन्हें हम खरीदते हैं। यहाँ पर एक तालिका है जिसके दो भाग हैं। पहले भाग में लिखा है ग्राम में और दूसरे में लिखा है Kilogram में। अब तुम उन चीज़ों के नाम लिखो जिन्हें तुम ग्राम और Kilogram में खरीदते हो।
यहाँ पर एक आटे की बोरी का चित्र भी है। कौन सा भारी है? यहाँ पर एक व्यक्ति का चित्र बना है जो कह रहा है, कौन सा भारी है, एक Kilogram रुई या एक Kilogram लोहा? यहाँ पर एक व्यक्ति का चित्र है जिसके एक हाथ में बाट और दूसरे में रुई का एक गोला है। यहाँ पर तकिए को फेंकते हुए दिखाया गया है और एक अन्य चित्र में तरबूज को भी फेंकते हुए दिखाया गया है। उई, आह, हाय मरा! यहाँ पर एक लड़के, एक लड़की और एक अध्यापक का चित्र है। लड़का कहता है, सर, उसने मुझे तरबूज फेंक कर मारा। लड़की कहती है, पहले उसने एक किलो का तकिया मुझ पर फेंका, इसलिए मैंने उस पर एक किलो का तरबूज दे मारा। कल आपने कहा था कि दोनों का वज़न बराबर है। पृष्ठ एक सौ उनतालीस। दिनेसन की खरीदारी। दिनेसन परचून की दुकान पर गया और वहाँ से नीचे लिखी चीज़ें खरीद कर लाया। उसने बिल भी लिया था, पर उसके छोटे भाई ने उसे वहाँ से फाड़ दिया जहाँ वज़न लिखे थे। अंदाज़ा लगाओ और हर चीज़ का वज़न लिखो, Gram में या Kilogram में। यहाँ पर दिनेसन का चित्र है और उसके बगल में एक तालिका बनी है। तालिका के तीन भाग हैं। पहले भाग में लिखा है चीज़ें, दूसरे भाग में लिखा है वज़न और तीसरा फटा हुआ भाग है जो खाली है। आइए अब हम तालिका को पढ़ें। चीज़ें, चावल, वज़न पाँच, रिक्त स्थान। चीज़ें, चीनी, वज़न एक, रिक्त स्थान। चीज़ें, सरसों के दाने, वज़न दस, रिक्त स्थान। चीज़ें, गेहूँ, वज़न तीन, रिक्त स्थान। चीज़ें, दाल, वज़न पाँच सौ, रिक्त स्थान। चीज़ें, चाय, वज़न दो सौ पचास, रिक्त स्थान। चीज़ें, काली मिर्च, वज़न पच्चीस, रिक्त स्थान। कार और ट्रैक्टर। रितु अपने खिलौनों का वज़न कर रही है। वो सोच रही है कि क्या उसका ट्रैक्टर उसकी कार से भारी है। तुम जल्दी से ढूँढने में उसकी मदद कैसे करोगे? अंदाज़ा लगाओ कि कौन सबसे भारी है, असली कार, बस या ट्रैक्टर।
यहाँ पर एक चित्र में ऋतु को Taraju से तोलते हुए दिखाया गया है। ऋतु कहती है, अगर मैं दो कारें रखूँ तो क्या ट्रैक्टर फिर भी उनसे भारी होगा? तुमने सबसे भारी कौन सी चीज़ देखी है? पृष्ठ 140 से 142 तक एक कहानी दी गई है, जिसमें कुछ पात्र और जानवर दिखाए गए हैं। अब हम कहानी को पढ़ते हैं। पृष्ठ 140 हाथी का वज़न। एक बार एक राजा के पेट में दर्द उठा। महल का कोई भी वैद्य उसके दर्द का इलाज नहीं कर सका। आ, आ, हाय, मुझसे अब दर्द और सहा नहीं जाता। आ। तब राजा ने कहा, जो कोई मेरे पेट के दर्द को दूर करेगा उसे इनाम में हाथी के वज़न के बराबर सोना दिया जाएगा। ये सुनकर देश भर के डॉक्टर इकट्ठे हो गए, पर केवल डॉक्टर वैदिका ही इलाज कर पाई। ओह, बढ़िया, मेरा दर्द बिल्कुल गायब हो गया। धन्यवाद डॉक्टर वैदिका। तो क्या अब मुझे मेरा इनाम मिलेगा महाराज? पृष्ठ 141। लेकिन लालची राजा उसको इनाम नहीं देना चाहता था। उसने एक चाल चली। अच्छा, पहले एक हाथी का वज़न करवाओ, फिर मैं तुम्हें उसके बराबर सोना दूँगा। डॉक्टर वैदिका जब घर पहुँची तो बहुत उदास थी। उसने अपनी बेटी को सारी बात बताई। वैदिका ने कहा, मैं एक हाथी का वज़न कैसे करवा सकती हूँ? इतनी बड़ी Taraju कहाँ से लाऊं मैं? उसकी बेटी ने कहा, तुम चिंता मत करो माँ, मुझे एक तरीका सूझा है। राजा से कहो कि वो एक हाथी और एक बड़ी नाव का इंतज़ाम करें। अगली सुबह डॉक्टर वैदिका ने राजा को नदी के किनारे बुलाया। राजा एक हाथी और बड़ी नाव के साथ वहाँ पहुँचा। राजा ने सोचा, मुझे लगता है कि वो पागल है। वो हाथी का वज़न नाव के साथ कैसे करेगी? पृष्ठ 142। वैदिका की बेटी नदी के अंदर गई। उसने नाव पर निशान लगाया कि नाव नदी में कितना डूबी हुई है। तब उसने कहा कि अब हाथी को नाव पर चढ़ाओ। अब नाव नदी के पानी में और भी Zyada डूब गई।
वैदिका की बेटी ने पानी के नए स्तर पर फिर निशान लगाया। अब सोचो, फिर क्या हुआ होगा? अपने दोस्तों के साथ मिलकर कहानी को पूरा करो। क्या वैदिका की बेटी को हाथी के वज़न का पता चल पाया होगा? तो इस तरह कहानी हुई खत्म। पृष्ठ 143 एक कुर्सी का वज़न कितना? अनामिका अपनी कुर्सी का वज़न मशीन की मदद से जानना चाहती है। यहाँ पर एक वज़न मशीन और एक कुर्सी का चित्र है। क्या तुम इसको तोलने का तरीका बता सकते हो? टूटे पत्थर। अब्दू जलाने वाली लकड़ी बेचता है। उसकी दुकान में तेरह किलो का एक पत्थर था। वो अक्सर इसकी मदद से लकड़ी तोलता था। एक दिन वो पत्थर नीचे गिरा और उसके तीन टुकड़े हो गए, दो किलो, पाँच किलो और छह किलो। यहाँ पर अब्दू को Taraju पर लकड़ी तोलते हुए दिखाया गया है और साथ ही एक पत्थर के तीन टुकड़े हैं, जिन पर लिखा है दो किलो, पाँच किलो और छह किलो। पर अब्दू बड़ा तेज निकला। वो इन तीन टुकड़ों की मदद से अब एक से नौ किलो के बीच किसी भी वज़न की लकड़ी तोल लेता है। देखो अब्दू एक किलो लकड़ी कैसे तोल रहा है। यहाँ पर एक Taraju का चित्र है, जिसके एक पलड़े में छह किलो का पत्थर है और दूसरे पलड़े में पाँच किलो का पत्थर और साथ में लकड़ी का एक बंडल रखा है। यहाँ पर अब्दू का चित्र है। अब्दू कहता है अच्छा तो इस बंडल का वज़न एक किलो है। पृष्ठ 144 क्या तुम बता सकते हो कि तीन टुकड़ों की मदद से अब्दू वज़न कैसे करेगा? यहाँ पर पत्थर के तीन टुकड़े हैं, दो, पाँच और छह किलो के, और यहाँ पर कुछ Taraju भी दिए गए हैं। अब आपको लकड़ियों को इन पत्थरों की मदद से तोलना है। अ, चार किलो लकड़ी, ब, तीन किलो लकड़ी और स, सात किलो लकड़ी। पृष्ठ 145 डाकघर, क्या तुम कभी डाकघर गए हो? रिक्त स्थान, लोग किन किन कामों के लिए डाकघर जाते हैं? रिक्त स्थान, पोस्ट कार्ड की कीमत क्या होती है? रिक्त स्थान, एक अंतर्देशीय पत्र की कीमत क्या होती है? यहाँ पर एक डाकघर की मोहर, एक लेटर बॉक्स और एक वज़न मशीन पर पत्रों को तोलते हुए दिखाया गया है। यहाँ पर डाक दरों की एक तालिका है। आइए अब हम तालिका को पढ़ते हैं। तालिका के दो खाने हैं। पहले खाने में लिखा है डाक सामग्री और दूसरे में लिखा है डाक दरें रुपए में।
एक पोस्ट कार्ड पचास पैसे, छपा हुआ पोस्ट कार्ड छह रुपए, अंतर्देशीय पत्र दो रुपए पचास पैसे, पत्र वज़न से एक, बीस ग्राम या उससे कम पाँच रुपए, दो, अतिरिक्त बीस ग्राम के लिए दो रुपए। पार्सल का वज़न एक, पचास ग्राम और उससे कम पाँच रुपए, दो, अतिरिक्त पचास ग्राम के लिए तीन रुपए। ऊपर दी गई तालिका में डाक दरों को देखो। एक, अगर पचास ग्राम का एक पत्र भेजना हो तो तुम्हें कितने पैसे देने पड़ेंगे? रिक्त स्थान। दो, आकाश अपनी मित्र रानी को, जो कि चेन्नई में रहती है, एक पार्सल करना चाहता है। गणित का जादू। किताब का वज़न 200 ग्राम है। इस चार्ट को देखो और किताब को भेजने की कीमत पता करो। रिक्त स्थान। यहाँ पर एक पार्सल का चित्र बना है। पृष्ठ 146। तीन, चित्र में दिखाया गया वज़न कितना है? इस वज़न का पार्सल भेजने की कीमत पता करो। यहाँ पर एक तरफ़ डाक टिकटों का चित्र है और दूसरी तरफ़ वज़न मशीन के मीटर को दिखाया गया है। यहाँ पर वज़न मशीन के मीटर का चित्र है और साथ ही कुछ डाक टिकटें भी हैं। यहाँ पर एक रुपए की एक टिकट, दो रुपए की एक टिकट, पाँच रुपए की दो टिकटें और दस रुपए की एक टिकट है। और वज़न मशीन की सुई को 200 और 250 ग्राम के बीच में दिखाया गया है। अब तुम इन खाली स्थानों को भरो। पार्सल का वज़न बराबर रिक्त स्थान, डाक टिकटों की कीमत बराबर रिक्त स्थान। कितने डाक टिकट? राहुल को अपने पार्सल के लिए 25 रुपए के डाक टिकट चाहिए। वो डाकघर गया। उस समय वहाँ एक, दो, पाँच और दस रुपए के ही डाक टिकट मिल रहे थे। वो कितने अलग-अलग तरीकों से 25 रुपए का टिकट खरीद सकता है? क्या तुम पाँच अलग-अलग तरीके बता सकते हो? 25 रुपए के डाक टिकट में तुम Zyada से Zyada कितने वज़न का पार्सल भेज सकते हो? हमारा वज़न एक साथ। मेंढक कौवे की चोंच से बचने के लिए लगातार कोशिश कर रहा था। मैं कैसे बचूं? मेंढक ने सोचा। अचानक उसे एक तरकीब सूझी। उसने कौवे से पूछा, क्या तुम्हें गणित आता है? यदि हाँ, तो मैं तुमसे एक सवाल पूछता हूँ। तुम्हारा वज़न 650 ग्राम है और मैं हूँ केवल 145 ग्राम का, तो हम दोनों का वज़न एक साथ कितना होगा? कौवा गणित में बहुत अच्छा था, इसलिए खुशी-खुशी उसने उत्तर देने के लिए चोंच खोली।
फिर क्या हुआ? क्या तुम बता सकते हो कि कौवे के दिमाग में क्या उत्तर होगा? रिक्त स्थान Gram. यहाँ पर एक चित्र में कौवे की चोंच से मेंढक को गिरते हुए दिखाया गया है। पृष्ठ एक मैं ठीक हूँ या मोटा हूँ? नीचे दी गई तालिका में 6 से 10 साल के बच्चों के कद और वज़न दिखाए गए हैं। यहाँ पर दो बच्चों के चित्र हैं और एक तालिका दी गई है। तालिका के चार भाग हैं। पहले भाग में लिखा है नाम, दूसरे में उम्र, तीसरे में Unchaayi और चौथे में वज़न लिखा है। आइए अब हम तालिका को पढ़ते हैं। नाम तेमशुला, उम्र छह साल, Unchaayi तीन फीट सात इंच, वज़न सोलह किलो। नाम श्रीकुंठ, उम्र दस साल, Unchaayi चार फीट तीन इंच, वज़न तेईस किलो। नाम रबिया, उम्र छह साल, Unchaayi तीन फीट दस इंच, वज़न सत्रह किलो। नाम विनीत, उम्र आठ साल, Unchaayi तीन फीट ग्यारह इंच, वज़न साढ़े उन्नीस किलो। नाम कविता, उम्र नौ साल, Unchaayi तीन फीट दस इंच, वज़न बीस किलो। अब अपने पाँच दोस्तों की उम्र, कद और वज़न पता करो और दी गई तालिका में भरो। यहाँ पर एक तालिका है जिसके चार भाग हैं। पहले में लिखा है नाम, दूसरे में उम्र, तीसरे में Unchaayi और चौथे में वज़न लिखा है। अब तुम स्वयं इस तालिका को भरो। यहाँ पर एक हाथी, एक लड़की और एक चींटे का चित्र है। हाथी और चींटा लड़की से कुछ कह रहे हैं। हाथी कहता है, क्या तुम मेरा स्वास्थ्य चार्ट बना सकते हो? चींटा बोला, मेरा स्वास्थ्य चार्ट भी। पृष्ठ 148। पहेली, कितने संतरे? सभी संतरों का वज़न बराबर है। दो पपीते भी एक ही वज़न के हैं। पहली और दूसरी Taraju पर वज़न बराबर है। कितने संतरों की ज़रूरत पड़ेगी तीसरी Taraju को बराबर करने के लिए? यहाँ पर तीन Taraju हैं। पहली Taraju, एक आम एक संतरा बराबर तीन संतरे। दूसरी Taraju, दो पपीते बराबर दो संतरे और एक आम। तीसरी Taraju, एक पपीता और एक आम बराबर कितने संतरे होंगे?
कौन सा कंचा? एक ही आकार के तीन कंचे हैं, लेकिन एक कंचा बाकी दोनों से थोड़ा सा हल्का या भारी है। क्या तुम पता लगा सकते हो कि वो कंचा कौन सा है और वो दोनों से हल्का है या भारी? ये पता करने के लिए तुम Taraju का इस्तेमाल केवल दो बार कर सकते हो। यहां पर तीन कंचों का चित्र है। इसी के साथ बारहवां पाठ कितना हल्का कितना भारी अब यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.